नमस्कार, मैं हूं सुनील और आप इस समय देखना शुरू कर चुके हैं एजुकेशन & जॉब बुलेटिन यानी बिहार शिक्षा समाचार। आज है 26 नवंबर 2024 दिन मंगलवार। आइए जानते हैं बिहार शिक्षा विभाग की हर छोटी बड़ी खबरों को। आपको बता दें, बिहार के नियोजित शिक्षकों के लिए एक बार फिर से ट्रांसफर नीति गाइडलाइन आने वाली है। इसको लेकर अब शिक्षा विभाग एक बार फिर से इस पर मंथन और कसरत करनी शुरू कर दी है। कई चीजों को इसमें से हटाया जाएगा और कई चीजों को इसमें जोड़ा जाएगा। आपको बता दें कि अब शिक्षक भी कार्रवाई के जद में आएंगे। शिक्षा विभाग से जारी गाइडलाइन, जारी आदेश या प्रधानाध्यापक के बात नहीं मानने वाले शिक्षकों पर कार्रवाई के साथ साथ जिला बदर भी किया जा सकता है। वहीं हम आपको बता दें कि जो हेड टीचर प्रधानाध्यापक की जो परीक्षा हुई और उसका रिजल्ट हुआ, उसका काउंसलिंग भी दिसंबर महीने में ही शुरू होने की पूरी संभावना बताई जा रही है। आपको यह भी एक बड़ी खुशखबरी दे दें कि इन दोनों पदों के लिए जो पहले से मूल वेतन तय किया गया, गया था, उसमें बड़ी इजाफा होने की बातें आ रही है। यह भी खबर निकल कर आ रही है कि वित्त विभाग से वह फाइल शिक्षा विभाग के पास आ गई है। शिक्षा विभाग इसका कभी भी ऐलान कर सकती है, यानी कि हेड टीचर को एक अच्छी सैलरी मिलेगी और इस सैलरी के आधार पर बिहार के सक्षमता पास जो विशेष शिक्षक बन गए हैं उनकी सैलरी में भी एक खास इजाफा होने के संकेत भी मिल रहे हैं, यानी कि वेतन बढ़ने की भी बातें आ रही है। तो बिहार विधानसभा चुनाव से पहले बिहार के विशिष्ट शिक्षकों को वेतन में बढ़ोतरी की जाने की बड़ी संकेत मिलनी शुरू हो गई है, जिसका कभी भी ऐलान किया जा सकता है। ऐसा माना जा रहा है कि नए वर्ष में एक नई सौगात दी जा सकती है, गिफ्ट दिया जा सकता है बिहार के शिक्षकों को पेमेंट बढ़ाकर, वेतन बढ़ाकर। वही कई जिम्मेवारियां भी सौंपी जाने की बातें भी बिल्कुल सामने आ रही है। इधर शिक्षक क्या पढ़ाएं और क्या पढ़ाएंगे, डायरी में अब करेंगे दर्ज। ऐसे तो शिक्षक क्या पढ़ाएंगे, पढ़ाते हैं, क्या पढ़ाएंगे और क्या उनकी चीजें हैं, तमाम चीजों को शिक्षक जो है अभी फिलहाल लिख रहे हैं पाठिका के तौर पर, लेकिन विभाग जो है अब डायरी देने की प्लानिंग में है। सरकारी स्कूलों में नई व्यवस्था शुरू होने जा रही है। अपर मुख्य सचिव ने जिलों को खास निर्देश दिया है और हेडमास्टर को शक्तियां भी प्रदान की है। आपको बता दें, शिक्षकों ने विद्यार्थियों को क्या पढ़ाया, और आगे क्या पढ़ाएंगे, अब इसे हर दिन डायरी में दर्ज करना होगा। ऐसे भी शिक्षक आपको दर्ज कर रहे हैं, लेकिन एक खास रूप से दर्ज करेंगे। आपको बता दें कि पार्टी का हर शिक्षक बिहार के स्कूलों में लिख रहे हैं, लेकिन कुछ नहीं भी लिख रहे तो इनको अब सख्ती से पालन कराया जाएगा। अब इसे हर दिन डायरी में दर्ज करना होगा क्या पढ़ाते हैं। सरकारी स्कूलों में यह नई व्यवस्था शुरू की गई है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ ने सभी जिलों को इसको लेकर निर्देश दिया है। इसके साथ ही सरकारी स्कूलों में कई नई व्यवस्था लागू करने के साथ कई बदलाव भी किए गए हैं। शिक्षकों पर कार्रवाई करने के लिए अब हेडमास्टर को भी सख्ती दे दी गई है। हेडमास्टर की अनुशंसा पर अब शिक्षकों का पंचायत से लेकर प्रखंड तक बदल सकता है। यह व्यवस्था बीपीएससी सक्षमता और नियमित शिक्षकों पर लागू होगी। नियोजित शिक्षक अभी भी इससे बाहर होंगे। अपर मुख्य सचिव ने निर्देश दिया है कि सभी शिक्षकों को अलग से डायरी मिलेगी। इसमें शिक्षक प्रतिदिन अपने कार्यों को, अपने शिक्षक जो हैं प्रतिदिन अपनी ली हुई कक्षा का विवरण देंगे। इससे उन्हें देना होगा कि आज किस कक्षा में कौन सा विषय और कौन सा पाठ पढ़ाया। इसके लिए हर दिन छुट्टी से पहले उन्हें डायरी में यह दर्ज करना होगा कि अगले दिनों में बच्चों को क्या पढ़ाएंगे, क्या पढ़ाया और क्या पढ़ाएंगे, यह दोनों चीज डायरी में खास रूप से लिखनी होगी। आपको मालूम होगा 10 से 12 15 वर्ष पहले भी एक शिक्षक दर्पण नाम कर दिया गया था शिक्षकों को लिखने के लिए, और उसकी कीमत भी आप जानते हैं, और फिर से वह बंद भी कर दिया गया। एक बार फिर से शिक्षकों को डायरी देने की प्लानिंग चल रही है। हेडमास्टर अब हर दिन इस डायरी को सत्यापित भी करेंगे। पहले स्तर पर बीईओ और दूसरे स्तर पर डीपीओ इसकी मॉनिटरिंग भी करेंगे। अपर मुख्य सचिव ने निर्देश दिया है कि अगर हेडमास्टर अनुशंसा करके भेजते हैं तो अधिकारी उस पर कार्रवाई करेंगे। यही नहीं, अगर शिक्षक शैक्षणिक कार्य में रुचि नहीं लेते हैं या स्कूल में रहकर नेतागिरी करते हैं तो ऐसे मामले में वह जिला बदर भी हो सकते हैं। अपर सचिव ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बैठक कर सभी जिलों के अधिकारियों को इसको लेकर खास निर्देश जारी किया है। वहीं आपको एक बड़ी गड़बड़ी बता देते हैं शिक्षा विभाग की। पांच साल तक छात्रा के बदले पत्नी के खाते में स्कूल प्रधान लेता रहा छात्रवृत्ति की राशि, हुआ बड़ा खुलासा। छात्रा की मां और आरोपी स्कूल प्रिंसिपल की शिक्षिका पत्नी दोनों का नाम है रेखा। जांच के नाम पर चल रही है कार्रवाई अधर में लटकी हुई है। आपको बता दें कि यह बड़ा मामला खुलकर सामने आया है खगड़िया से। खगड़िया में शिक्षा विभाग का एक ऐसा कारनामा सामने आया है कि जो विभाग की साख पर सवालिया निशान खड़ा कर रहा है। वहीं इस बात की भनक शिक्षा विभाग को बीते पांच वर्षों तक नहीं रह लगी। दरअसल मामला खगड़िया के परबत्ता प्रखंड का है, जहां एक बच्ची की छात्रवृत्ति की राशि उसकी मां के खाते में नहीं आकर प्रधान विद्यालय प्रधान की शिक्षिका पत्नी के खाते में आ रही थी। बीते पांच सालों में इस खाते में रुपए जमा हुए हैं, क्योंकि छात्रा की मां का नाम रेखा देवी है, वहीं शिक्षिका का नाम रेखा कुमारी है। आरोपी स्कूल प्रधान ने इसी नाम का फायदा उठाकर इस राशि का गबन किया है। मामले को लेकर पीड़िता छात्रा के पिता शिको शर्मा ने जिला शिक्षा पदाधिकारी को आवेदन भी दिया है। साथ ही मामले की पूरी जानकारी आवेदन में देकर कार्रवाई की मांग की है। मामला परबत्ता प्रखंड के मध्य विद्यालय कुल्हड़िया का बताया जाता है। वहीं पीड़ित छात्रा शिको शर्मा की पुत्री ऋचा शर्मा है। तो यह बड़ी खुलासा हुआ है बिहार शिक्षा विभाग में। क्या है यह कारनामा? आपको बता दें कि पटना जिले के 575 स्कूलों को मिलेगा पीएम श्री पीएम श्री का दर्जा, दो करोड़ दी जाएगी वित्तीय सहायता। सूची में शामिल स्कूलों को 5 दिसंबर तक ऑनलाइन आवेदन करने का निर्देश दिया गया है। हर तरह की सुविधा देगी भारत सरकार। तो यह खास पटना जिले में 575 स्कूलों को मिलने जा रहा है। वहीं शिक्षकों की अजब गजब हरकत, रंगदारी वसूलने, कक्षा में अश्लील फोटो दिखाने सहित अन्य आरोप में तीन महीने में सौ पर हुई है अब तक कार्रवाई। बिहार के सरकारी स्कूलों में मानकों का लगातार उल्लंघन कर रहे शिक्षक, विभाग है परेशान। चार महीने में तीस अधिकारियों पर कार्रवाई, स्कूल के साथ ही शिक्षकों की भी मॉनिटरिंग मॉनिटरिंग की जाएगी, सभी पर निगरानी, गलती पर कार्रवाई भी हो रही है। तो इस तरह की भी बातें सामने आ रही है। बिहार बोर्ड के विद्यार्थी योजना का लाभ लेने को बीस तक कर सकते हैं अपना आवेदन। बिहार बोर्ड में बिहार बोर्ड से मैट्रिक एवं इंटर परीक्षा में प्रथम और द्वितीय श्रेणी में उत्तीर्ण विद्यार्थी विभिन्न योजना का लाभ लेने के लिए 20 दिसंबर तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। शिक्षा विभाग ने कहा है कि मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना, मुख्यमंत्री विद्यार्थी प्रोत्साहन योजना, मुख्यमंत्री पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग मेधा वृत्ति तथा मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति जनजाति मेधा वृत्ति योजना के लिए बिहार बोर्ड से मैट्रिक और इंटर परीक्षा 2022, 23, 24 में प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण और अनुसूचित जाति जनजाति के द्वितीय श्रेणी से द्वितीय श्रेणी में उत्तीर्ण विद्यार्थी प्रोत्साहन राशि के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो जल्दी कीजिए आवेदन। वहीं चालीस प्रतिशत से अधिक दिव्यांगा दिव्यांगता वाले वालों को मिलेगा चार प्रतिशत के आरक्षण। केंद्र ने एकरूपता के लिए जारी की है दिव्यांगता आरक्षण के दिशा निर्देश। बाद में प्रोन्नति वाले सभी पद भी दिव्यांग व्यक्तियों के लिए होंगे आरक्षित। तो यह एक बड़ी पहल केंद्र सरकार की मानी जा रही है। वहीं मौलवी फौकनियों के लिए एक लाख सड़सठ लाख ने भरे हैं फार्म। आपको बता दें, मौलवी बारहवीं और फौकनिया दसवीं की परीक्षा के लिए पंजीयन फार्म और परीक्षा फार्म भरने की अंतिम तिथि समाप्त हो गई है। कुल एक एक लाख छिहत्तर हजार ने फार्म भरा है। मौलवी के लिए कुल तीस हजार नौ सौ इक्यानवे तो फौकनिया के लिए अड़सठ हजार चार सौ अड़तीस फार्म भरे गए हैं। वही अगली खबर बता दें कि बिहार बोर्ड 26 तक भरेंगे अनुमति आवेदन देने की बात कही गई है। वहीं अगली खबर यह है कि प्रोत्साहन मेधा वृत्ति योजना के लिए 20 तक आप जरूर फार्म को भर दे। इधर सरकारी योजनाओं के लाभ को 75 प्रतिशत हाजिरी जरूरी बताई गई है। इधर विद्यालयों में इस शिक्षा कोष से होगी उपस्थिति की निगरानी। सभी सरकारी विद्यालयों को नई व्यवस्था लागू करने का निर्देश दिया गया है। इस शिक्षा कोष पोर्टल पर इस शिक्षा कोष पर डेटा अपलोडिंग अनिवार्य किया गया है। योजनाओं का लाभ केवल पात्र छात्रों को मिलेगा। नई व्यवस्था से स्कूलों में बढ़ेगी खास उपस्थिति, यह शिक्षा विभाग का मानना है। हर बच्चे का इस शिक्षा कोष पर प्रोफाइल रहना जरूरी माना गया है। आपको बता दें कि शिक्षा कोष पर सभी बच्चों का प्रोफाइल बनाया जा रहा है, बहुत लोगों को बना भी दिया गया है। इधर नए सत्र से चार कक्षाओं की बदल जाएगी किताबें। कक्षा चार, पांच और सात, आठ की सभी किताबों के पाठ्यक्रम बदलेंगे एनसीईआरटी की, जिसका एनसीईआरटी ने सारे दिशा निर्देश जारी कर दी है। अमेजन से ऑनलाइन मंगा सकते हैं यह किताबें, एनसीईआरटी की किताबें मंगाई जा सकती है। वहीं अगली खबर यह निकल कर आ रही है कि गड़बड़ी करने वाले शिक्षक होंगे जिला बदर। सरकार बन रही है, बना रही है खास नियम, जिम्मेवारी का निर्वहन नहीं किया तो नपेंगे। अब किसी तरह की गड़बड़ी करने पर शिक्षक नप जाएंगे, वे वे जिला बदर भी हो सकते हैं। आपको बता दें कि जिला बदर उनके दूसरे जिले में उनकी तैनाती की जा सकती है। शिक्षा विभाग ने इसके लिए नई नियमावली बनाने की तैयारी भी शुरू कर दी है। अगर विद्यालय में आप समय से नहीं आते हैं, नहीं पढ़ाते हैं, नेतागिरी करते हैं या कोई और पदाधिकारी या हेडमास्टर की बात नहीं मानते हैं तो आपको जिला बदर कर दिया जाएगा, आप पर कार्रवाई की जाएगी। लेकिन शिक्षा विभाग ने एक सहूलियत दी है कि उनसे उनकी राय भी मांगी जाएगी, सुनी जाएगी, उस पर विचार भी किया जाएगा। तो फिलहाल आज इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को तो जरूर भैया लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका लाइक करना ही हमें मेहनत का फल होता है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।